क्वेश्चन नंबर 52 देखेंगे, ये भी बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है और बहुत अल्टीमेट क्वेश्चन है। ये भी क्वेश्चन मैक्सिमम बच्चे छोड़ देंगे क्योंकि उनको समझ में नहीं आएगा। तो लाइन टू लाइन क्वेश्चन को पढ़ते हैं और करेंगे कैसे वो समझते हैं, ठीक है। देखो ध्यान से, the probability of selecting a red ball at random from a jar. तो देखो हमें यहां से नहीं पढ़ना है, हमें सिर्फ ये पढ़ना है the probability of selecting a red ball is, यहां से is break कर लो, कितनी है 1/4। एंड उसके बाद देखो क्या कह रहा है, the probability of selecting a blue ball, तो ऐसे अंडरलाइन कर लो, probability of selecting a blue ball ये कितना है जी 1/3। If the jar contain red oranges, मतलब 10 ऑरेंजेस, तो जार के अंदर कितने हैं 10 ऑरेंजेस, ठीक है। Then find the total number of ball. तो चौथी चीज क्या पूछ रहा है, then find the total number of ball, ठीक है। अब ध्यान से समझेंगे, मैंने ये मार्क इसलिए करा है ताकि आपको क्वेश्चन समझ में आ जाए। क्वेश्चन को अब पढ़ो, अब समझ में आएगा। वो बीच की लाइन आपको कंफ्यूज करने के लिए है, डायरेक्ट ऐसे पढ़ो जैसे मैंने मार्क किया है, इसे बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अब देखो ध्यान से, हमें पता है कि भाई ध्यान से समझेंगे, प्रोबेबिलिटी, ठीक है, प्रोबेबिलिटी ऑफ, तीनों को लिख देता हूं मैं एक साथ, कौन कौन सी, रेड है, ऑरेंज है और ब्लू है। तो मतलब probability of red plus orange plus blue, तो टोटल प्रोबेबिलिटी कितनी होती है जी, सिंपल सा हमें पता है 1 होती है, ये तो हमें सभी को पता है। अब हमें क्या दिया हुआ है, probability of selecting a red ball, तो रेड बॉल की कितनी दी हुई है, यहाँ पे लिख देता हूं मैं 1/4 प्लस ऑरेंज बॉल की कितनी दी हुई है, ब्लू बॉल की दी हुई है कितनी, प्लस के 1/3, और ये नहीं दी हुई है तो मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, P probability of orange, ये समझ में आया? पूरा लिख लो ऑरेंज ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। और ये कितने के बराबर आ जाएगा 1। अब इन दोनों को सोल्व करते हैं तो क्या आएगा जी, 1/4 plus 1/3 plus P probability of orange, ठीक है, ऑरेंज कितना आएगा 1। अब देखो इसको सोल्व करते हैं तो इसकी मल्टीप्लाई इधर, इसकी मल्टीप्लाई इधर, तो कितना आ जाएगा 1 into 3 plus 1 into 4 upon में 4 into 3 is equal to कितना, plus plus P probability of orange ball, ठीक है, probability of orange ball equal to 1। क्यों किया मैंने ऐसा, देखो समझ में आ जाएगा अभी आपको। तो यहां से कितना आ जाएगा जी, probability of orange, probability of orange, ठीक है, ये कितना आ जाएगा, देखो ध्यान से, ये कितना आएगा, ऐड करके यहीं कर देता हूं क्योंकि उधर तो 3 plus 4 upon 12 plus P orange, P orange, ठीक है, कितना आ जाएगा जी 1। अब इन दोनों को ऐड करेंगे 3 प्लस 4 7 और 7 अपॉन 12, तो मैं डायरेक्ट लिख दूं यहां से कितना आ जाएगा 7 अपॉन 12। अब इस 7 अपॉन 12 को, क्योंकि मुझे तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ऑरेंज निकालनी थी, तो इसको उठा के मैं उधर ले जा रहा हूं, तो इधर जाके क्या हो जाएगा ये माइनस में, तो 1 माइनस 7 अपॉन 12। अब सेम इसको सोल्व करेंगे, कुछ नहीं है इसके नीचे तो 1 लगा देंगे, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई, ये इधर ये इधर, तो 12 into 1 minus 7 into 1 upon में 1 इंटू 12, कितना आ जाएगा जी ये 12 माइनस 7 अपॉन 12, तो आंसर कितना आ जाएगा 5/12, मतलब probability of orange, probability of orange, तो ये कितनी आ गई जी मेरी 5/12। अब हमने ऑरेंज क्यों निकाली, क्योंकि मुझे नंबर ऑफ ऑरेंज बोल दे रखे हैं, इसलिए मैंने ऑरेंज निकाली। अब देखो इसको कैसे करेंगे, ध्यान से देखना, ये मैं मिटा देता हूं। अब मुझे प्रोबेबिलिटी ऑफ ऑरेंज पता चल गई, सिंपल सी बात है। तो इसको कैसे सोल्व करेंगे देखो ध्यान से। हमें फार्मूला पता है, क्या फार्मूला पता है कि probability of orange, probability of orange क्या होता है जी भाई, favourable case of orange, ठीक है, upon total ball, upon total balls, क्योंकि मुझे ये निकालना है, ये निकालना है और मुझे ये दिया हुआ है, ऑरेंज के केस दिया हुआ है और हमें ऑरेंज की प्रोबेबिलिटी पता है क्योंकि हम वहां से निकाल चुके हैं, बस वैल्यू में पुट कर दो तो कितना आ जाएगा ये 5/12 is equal to orange कितने हैं, देखो टोटल ऑरेंज है तो 10 लिख लो, अपॉन टोटल बॉल कितनी है जी पता नहीं, तो टोटल बॉल्स, ठीक है। अब क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, ये इधर और ये इधर, तो कितना आ जाएगा 5 इंटू टोटल बॉल्स, ठीक है, is equal to कितना आ जाएगा 10 इंटू 12। अब हमें क्या निकालना था, टोटल बॉल, तो सिंपल सी बात है यहां से टोटल बॉल्स आ जाएगा, total balls is equal to कितना हो जाएगा 120, और ये 5 कहाँ जाएगा डिवाइड में, मतलब यहाँ पे आ जाएगा डिवाइड में, तो अल्टीमेट आंसर कितना आ जाएगा 24। यही इसका आंसर है। तो देख लिया आपने कितने आसानी से और कितने स्टेप बाय स्टेप मैंने ब्रेक करके क्वेश्चन को सोल्व किया। सेम इसी तरीके से आपको भी एग्जाम में करना है तभी आप कर पाओगे, वरना ये क्वेश्चन आपको पजल कर देगा, आपसे सोल्व नहीं होगा। तो अच्छे से देखना, एक एक पॉइंट समझना, जो जो बात मैंने बताई है उसको कॉपी में क्वेश्चन के साथ आंसर लिखते वक्त नोट डाउन कर लेना, तभी आपको एग्जाम में याद रहेगा, वरना याद नहीं रहेगा। और क्वेश्चन सामने रहेगा और उसका सोल्यूशन सामने रहेगा तो इस तरीके से आपको आइडिया लग जाएगा कि अच्छा इस तरह के क्वेश्चन को कैसे करते हैं। तो अच्छे से देखना, जितनी बात बताई है मैंने अच्छे से उसको समझना, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा लेना कि जैसे मैं कोई भी नई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं उनको ये बता दूं, इससे पहले मैं अब तक 50 प्रोबेबिलिटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा चुका हूं, सारे one of the best question है। तो चैनल पे जाना, प्लेलिस्ट खोलना और सारे क्वेश्चनों को देखना, आपकी तैयारी इतनी स्ट्रॉन्ग हो जाएगी कि आपने सोच भी नहीं रखा होगा कि यार कितनी तैयारी मेरी स्ट्रॉन्ग हो गई। तो अच्छे से देखना, मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत अच्छे क्वेश्चन के साथ। बाय बाय दोस्तों।